नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर और मैं हूं Nitesh. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में जो अभी बीएड का एग्जाम होके चुका है 2019 वाला, इसमें संभावित कट ऑफ क्या रह सकती है। मैंने जो पिछला वीडियो बनाया था उसमें आपको बताया था कि किस किस को भारांक मिलेंगे, वो तीनों कैटेगरी मैंने आपको बताई थी कि भारांक का स्टेटस किस कैटेगरी पे क्या होगा। यहां हम बात करेंगे संभावित कट ऑफ की, जिसके बाद आपको यह तय करना आसान हो जाएगा कि आपको इस बार बीएड कोर्स में एडमिशन मिल रहा है अथवा नहीं। उत्तर प्रदेश में 217 बीएड कॉलेज हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी फिगर हो सकता है, लेकिन मेरी नॉलेज में जितना था वो मैंने आपको बताया है। और इन सब कॉलेज में एडमिशन के लिए आपने ये एग्जाम दिया है। अब जब ये मेरिट आ जाएगी, जब ये कट ऑफ आ जाएगी, उसके बाद कॉलेज लेवल पर भी कट ऑफ जारी होती है, यूनिवर्सिटी लेवल पर भी कट ऑफ जारी होती है। तो जब ये वीडियो देखने के बाद आपको अंत में ये धीरे धीरे डिसाइड होने लग जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है, क्योंकि आपका स्टेटस आपके सामने होगा। लेकिन इससे पहले हमें समझना होगा थोड़ा सा गणित कि किस प्रकार इस बार जो है कट ऑफ बनने जा रही है। तो ये कैटेगरी वाइज कट ऑफ होती है जो आप सबको पता है, और साथ साथ इसमें कैटेगरी वाइज पासिंग मार्क्स भी तय कर दिए गए हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको बीएड में 50% मार्क्स कम से कम लाने हैं, इससे कम है तो आप जो है क्वालिफाई भी नहीं कर पाएंगे। अब अदर जो कैटेगरीज हैं वहां आपको 45% मार्क्स लाने होंगे। फिर इसके अलावा जो वुमेन्स हैं अब किसी भी कैटेगरी की और साथ साथ जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है उनको 40% मार्क्स पर क्वालिफाई हो जाएगा। लेकिन क्वालिफाई होना बीएड में सिलेक्शन होने की गारंटी नहीं होता है। हाँ, इतना जरूर होता है कि इसके ऊपर आपको नंबर कितने लाने, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। अब एक चीज आप समझ लीजिए कि बीएड के एग्जाम के बारे में एक बात कही जाती है, वो ये है कि अगर आपका एग्जाम 62% से ऊपर जा रहा है और उसके ऊपर यदि आप गड़बड़ कर रहे हैं क्वेश्चंस को, तो आपको एग्जाम सॉल्व करना छोड़ देना चाहिए, यानी कि इतने के ऊपर आपके सिलेक्शन के चांस बन जाएंगे। लेकिन मामला है ये उत्तर प्रदेश का, तो यहां थोड़ा सा मेरिट इससे ऊपर जा सकती है। फिलहाल मैं कैटेगरी वाइज आपको ये बता रहा हूं कि सिलेक्शन के लिए आपको मिनिमम कितने चाहिए, ये मिनिमम मार्क्स बता रहा हूं, इससे ऊपर जाने की संभावना, इससे नीचे जाने की संभावना नहीं होगी। तो जनरल की हम बात करें तो कम से कम आपको 68 से लेकर के 75 तक आपको लाने होंगे, ये इतने परसेंट आपको कम से कम काम करना होगा। बात करें ओबीसी की तो थोड़ा सा डाउन आ जाइए आप 5%, 60 से 70 के आसपास। एससी की बात करें तो 55 से 60 के आसपास आपको लाना होगा, और अगर एसटी की बात करें तो भी करीब करीब कैटेगरी में ये सेम ही रहने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं जनरल विडो डाइवोर्सी जो लेडीज हैं, फीमेल्स हैं, उनके बारे में। तो यहाँ 45 से 50% तक आपको कम से कम लाना है। क्वालिफाई तो इनका 40% था, लेकिन सिलेक्शन के लिए मिनिमम 45 टू 50 तक आना होगा। इसी प्रकार ओबीसी में भी सेम कैटेगरी को 45 टू 50 तक आना होगा। ये आपकी स्थिति हुई क्वालिफाइंग से ऊपर जाने के लिए, इतने मिनिमम आपको लाने हैं। अब एक बार एग्जाम का पैटर्न आपने दिया, एग्जाम आपने दिया है तो पैटर्न आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी यह डिस्कस करना जरूरी है ताकि आपको ये पता लग जाए कि किस पार्ट में कितने नंबर आप लाएंगे तो आपको बेनिफिट मिल सकता है। तो ये आपको पता है कि दो पार्ट थे एग्जाम के, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए की हम बात करें तो ये दो भाग में था। ए जो पार्ट है वो दो भाग में था। पहले भाग में था आपका जीके, जिसमें 50 क्वेश्चन थे और आपके जो नंबर थे 100। दूसरे पार्ट में आपकी लैंग्वेज थी, जिसमें आपके जो क्वेश्चन थे 50 नंबर थे आपके 100। तो यानी कि जो पार्ट वन था वो 200 नंबर का हुआ। अब पार्ट फर्स्ट हम जीके एक बार देख लेते हैं। पार्ट फर्स्ट में हम जीके को एक बार देखें तो आप ये मान के चलिए कि कम से कम आपको 100 नंबर में से, केवल जीके की बात कर रहा हूं, ये ध्यान रखना, दोनों को मिला करके नहीं, तो केवल जीके की हम बात करें तो 100 नंबर में से कम से कम आपको 65 से 70 के बीच नंबर लाने होंगे तो आपके चांस सॉलिड बन जाएंगे बीएड में सिलेक्शन के। केवल इस पार्ट की बता रहा हूं, बाकी आप इसको जोड़ते जाना आगे। अब हम बात करें लैंग्वेज की, जो कि हिंदी और इंग्लिश दो थी, तो यहां आपको 100 में से कम से कम भी 55 से 60 नंबर लाने होंगे। तो अब आपके हुए कुल नंबर 200। 200 में से आप अगर लाते हैं 110 से 130 के बीच पार्ट वन में, तो आपके चांस बन जाते हैं थोड़े अच्छे और सॉलिड। अब बात करते हैं पार्ट बी की, तो पार्ट बी भी जो है दो भाग में था। पहला था आपका जनरल एप्टीट्यूड और दूसरा था आपका सब्जेक्ट बेस। तो जनरल एप्टीट्यूड की बात करें तो वही आपके नंबर थे 100। 100 में से आपको कम से कम भी देखो 45 से लेकर के अट्ठावन नंबर या 60 नंबर तक लाने होंगे। फिर बात करें सब्जेक्ट विशेष की, तो चूंकि ये सब्जेक्ट का पेपर था, आप इसके स्पेशलिस्ट थे, तो यहाँ नंबर आपको थोड़े से ज्यादा लाने होंगे। ये भी 100 नंबर का था, तो यहाँ आपको 65 और इसके आसपास या इससे ऊपर ही नंबर लाने पड़ेंगे, इससे कम में सब्जेक्ट में पार नहीं पड़ती है। तो यहाँ ये पार्ट टू 200 नंबर का हुआ, यहां आपको कम से कम नंबर लाने पड़ेंगे 110 से ऊपर। तो अब 110 से ऊपर आप यहां लाते हैं और आप पार्ट फर्स्ट में भी 130 के आसपास लेकर के आते हैं, तो आपका जो है मेरिट की संभावना बन जाती है। लेकिन ये स्थिति वो है जब आप क्वालिफाई के स्टेटस से थोड़ा सा ऊपर उठ जाएंगे। सीटों के गणित के हिसाब से देखें तो मेरिट का स्टेटस अलग बनेगा, कट ऑफ का स्टेटस अलग बनेगा, जो मैं अब बता रहा हूं। ये मैंने क्वालिफाई के लिए आपको बताया था कि इतने नंबर लाएंगे तब आप उस दौड़ में आएंगे कि आपका सिलेक्शन हो सकता है, इससे नीचे तो आप दौड़ में शामिल नहीं है। अब बता रहा हूं आपको कट ऑफ संभावित जो आपकी कट ऑफ रह सकती है। बात कर लेते हैं जनरल की। 400 नंबर का एग्जाम था, पार्ट वन और पार्ट टू, ठीक है, 50 50 50 50, चार तरह के क्वेश्चन थे, 100 100 नंबर के थे ये, है ना। तो अब आपके कुल मिला के 400 क्वेश्चन हो गए, ठीक है, चारों पार्टों के, सॉरी 400 नंबर हो गए चारों पार्ट्स के। अब 400 में से अगर आप जनरल से हैं तो आपको कम से कम 340 नंबर आपको अगर लाएंगे तो आपको टॉप कैटेगरी में अच्छा कॉलेज मिलने की संभावना हो जाती है। लेकिन अगर आप 330 के आसपास आते हैं तो आपको कोई टेंशन नहीं आने वाली, आपका सिलेक्शन यहां श्योर हो जाता है।
ओबीसी की बात करें तो आप 10 नंबर नीचे ले आइए, 320 के आसपास आपको अच्छी कैटेगरी मिल जाएगी, अच्छी कॉलेज मिल जाएगी। एससी एसटी की बात करें तो ज्यादा टेंशन मत लो आप, ठीक है, कि आपका 200 से लेकर के 230-35 तक, और आपका अगर बात करें एसटी का तो भी 200 से लेकर के 220-22 तक आपका सिलेक्शन हो रहा है, आपको कॉलेज मिल जाएगा अच्छा, ठीक है। एसबीसी की बात हम करते हैं तो फिर आपको 300 के आसपास मार्क्स लाने पड़ेंगे, और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो भी आपको 300 से लेकर के 320 के आसपास मार्क्स लाने पड़ेंगे, क्योंकि ईडब्ल्यूएस में और जनरल में ज्यादा फर्क नजर नहीं आने वाला है। काफी सारे ऐसे मेरे भाई बहन होंगे जिनका सर्टिफिकेट ही नहीं बना होगा, वो एक अलग इशू है, लेकिन आपको नंबर यहाँ 315 300 के आसपास लाने पड़ेंगे। अब बात कर लेते हैं एक्स सर्विसमैन की, तो यहाँ भी 300 के आसपास आप लाएंगे तो आपको कॉलेज अच्छा मिलेगा, थोड़ा डाउन रहते हैं तो भी आपको कॉलेज तो मिल ही जाएगा। और विकलांग की बात करें तो 200 के आसपास सिलेक्शन हो जाएगा, 200 से लेकर के 215 के बीच। ये टेंटेटिव कट ऑफ था, इसको इशू ना बनाएं। आपके नंबर अच्छे आ रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, कम आ रहे हैं तो आपको सोचना पड़ेगा कि आपकी कट ऑफ क्या जा सकती है। ये केवल एग्जाम के पैटर्न और अभी तक एग्जाम में जिन लोगों ने एग्जाम दिया उनसे भी बातचीत के आधार पर यह वीडियो बनाया गया है। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में बताएं, पसंद आया इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर चैनल पसंद आ रहा है तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरे वीडियोज लगातार मिलते रहें। नोटिफिकेशन बेल आप दबा देंगे तो आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिलने लग जाएंगे। आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार।